अगला सूक्त है, इयमेव पृथ्वी कुंभी भवति राध्यमानस्योदनस्य द्यौरपिधानम। ये सूक्त है, इस सूक्त का हम अन्वय करते हैं। इयमेव, इयम धन, देखिए पहले हम संधियुक्त पद हैं, उन संधि पदों को अलग करते हैं। इयम धन एव इति इयमेव। यहाँ पर वैसे व्यंजन संधि या संयोग कह सकते हैं इसको। तो इयम धन एव इति इयमेव। पृथ्वी कुंभी भवति राध्यमानस्योदनस्य, राध्यमानस्य धन ओदनस्य इति राध्यमानस्योदनस्य। यहाँ पर वृद्धि स्वर संधि हुआ है। द्यौर पिधानम, द्यौः धन अपिधानम इति द्यौर पिधानम, यहाँ विसर्ग संधि हुआ है। तो यह जो सूक्त है, इयमेव पृथ्वी कुंभी भवति राध्यमानस्योदनस्य द्यौर पिधानम, इसका हम अन्वय करें तो अन्वय करने पर इसका रूप होता है इयमेव पृथ्वी कुंभी भवति राध्यमानस्य ओदनस्य अपिधानस्य द्यौः। चावल पकाने के लिए इयमेव, यह ही चावल पकाने के लिए इयम एव, इयम मतलब होता है यह, एव का योग हो गया तो एव का मतलब होता है ही, इयमेव मतलब यही, चावल पकाने के लिए इयमेव यही पृथ्वी, यह पृथ्वी कुंभी भवती, अर्थात जिस तरह से चावल पकाने के लिए एक बर्तन की आवश्यकता होती है, जैसा कि आप चित्र में देख भी पा रहे हैं, तो ये जिस, जिस पात्र में जिस चावल पकाया जाता है वैसा ही पात्र हमारा यह पृथ्वी है। तो इयमेव पृथ्वी कुंभी भवती, कुंभ मतलब होता है घड़ा, तो चावल पकाने के लिए हमारा यह पृथ्वी है, वह क्या है, वह घड़ा है, अर्थात भोजन पकाने का पात्र है, बर्तन है। राध्यमानस्य, राध्यमानस्य मतलब इसका तात्पर्य होता है पकाए जा रहे, ओदनस्य ओदन का, भात का। देखिए तंडुल का मतलब होता है चावल, ओदन का मतलब होता है भात। तो राध्यमानस्य पकाए जा रहे, ओदनस्य भात का, अपिधानम द्यौह, द्यौह मतलब होता है आकाश। तो वो जो द्यौह है ये क्या है, वह अपिधानम है, अर्थात ढक्कन है। जिस तरह से हम भात पकाते हैं एक बर्तन में, तब उसके ऊपर एक ढक्कन लगाया जाता है, उसी तरह से इस संपूर्ण ब्रह्मांड में यह पृथ्वी जो है उस भात को पकाने के लिए पृथ्वी जो है बर्तन का रूप है, बर्तन के रूप में है, और पकाए जा रहे भात का ढक्कन का रूप है आकाश।
तो आकाश रूपी ढक्कन से जो पृथ्वी रूपी बर्तन में ढका हुआ है, जिसमें भात पकाया जा रहा है। हमारा अगला सूक्त है ऋतम हस्तावने ऋतम हस्तावनेजनम कुल्योपसेचनम। अब यह जो पद है, इसमें से कुल्योपसेचनम, कुल्या धन उपसेचनम इति कुल्योपसेचनम। यहाँ गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। इसका अन्वय करें, तब रूप होगा हस्तावनेजनम ऋतम उपसेचनम कुल्या। ऋतम, हाथ धोने के लिए रित, अर्थात जल। हस्तावने हस्तावनेजनम, अर्थात हाथ धोने के लिए रितम संपूर्ण पृथ्वी का जल। संपूर्ण पृथ्वी का जो जल है, वह हाथ धोने के लिए है। और कुल्योपसेचनम, उपसेचनम कुल्या और धोवन, अर्थात हाथ धोने के बाद जो जल गिरता है, जो धरती पर बह जाता है तो उपसेचनम कुल्या, धोवन अर्थात हाथ धोने के बाद जो जल धरती में गिर जाता है और इधर उधर बहता है, वो है जितने धरती में बहते हुए नदी, नाले दिखाई देते हैं, ये सभी क्या है? ये उपसेचनम कुल्या, हाथ धोने के बाद धोवन के रूप में जो जल धरती में गिर जाता है, इधर उधर बहता है, वही नदी और नाले का रूप है। और कभी-कभी ये छोटे मोटे गड्ढे या तालाब आदि में जो जल इकट्ठा हो हमें दिखाई देते हैं, ये सभी कौन सा जल है? ये सभी वही धोवन का जल है। अर्थात हाथ धोने के बाद जो जल गिर जाता है वो कहीं-कहीं एकत्रित हो जाता है, चाहे वो तालाब में एकत्रित हो, चाहे नदी में बहती हो या नाले में बहता हो, तो ये जल जो है कौन सा जल है? वो हाथ धोने के बाद गिरा हुआ जल है। तो हस्तावने जनमृतम, समस्त पृथ्वी का समस्त जल जो है ये कौन सा जल है? यह हाथ धोने का जल है। और नदी नाले तालाब में जो एकत्रित जल है वो क्या है? वो धोवन का जल है।
कुल्या शब्द जो कहते हैं, कुल धातु है, उसमें यत प्रत्यय और फिर टाप प्रत्यय का प्रयोग होता है। कुल धातु में यत प्रत्यय का रूप योग होता है तो रूप बन जाता है कुल्य, और उसमें फिर टाप प्रत्यय का योग हो गया तो कुल्या बनता है। तो इसी से बना हुआ एक शब्द सामान्य रूप से प्रचलित है, जिसको हम कहते हैं कुलापा कहते हैं, जो नहर में या नाले में या विभिन्न खेतों में मेड़ जो कहते हैं वहाँ लगाया जाता है, जिसको हम कुलापा कहते हैं। ये कुलापा शब्द इसी कुल धातु से बना हुआ है, जिसको हम कुल्या कहते हैं, उसी से ही कुलापा शब्द बना हुआ है, जिससे पानी जो है हमारी खेतों की ओर आता है या खेतों से पानी जो है नदी, नाले या नहर में जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा सूक्त है ऋतवः पक्तार आर्तावाह समिंधते। अगला सूक्त है ऋतवः पक्तार आर्तावाह समिंधते। आइए श्लोक का हम अन्वय करते हैं, सूक्त का अन्वय करते हैं। पक्तार ऋतवः समिंधते आर्तवाह, चावल को पकाने वाली पक्तार। पक्तार किसको बोलते हैं? पक्तार शब्द कैसे बनता है? पक्तार शब्द बनता है पच धातु से। पच धातु में त्रिच प्रत्यय का योग होता है, तब रूप बनता है पक्ता। और इसका फिर पक्ता जो शब्द बन गया, इसका बहुवचन का रूप होता है पक्तारह। जैसे क्री धातु में त्रिच प्रत्यय का योग होता है तो बनता है कर्ता। उसी तरह से पच धातु में अक्त प्रत्यय का योग, त्रिच प्रत्यय का योग होता है तब रूप बनता है पक्तार, पक्ता, और उसका बहुवचन रूप होता है पक्तारह। तो यहाँ पर यह जो पक्तार केवल दिख रहा है, विसर्ग नहीं दिख रहा है, वो इसलिए क्योंकि इसके पश्चात में, पक्तार के पश्चात में, चाहे सूक्त में आप देखें चाहे अन्वय में देखें, दोनों स्थान पर उसके पश्चात क्या है, स्वर आया है। उस स्वर के कारण से ये जो विसर्ग है वो लोप हो गया है। लोप विसर्ग संधि के अंतर्गत ये आप पढ़ेंगे। तो ऋतवः पक्तारः, तो चावल को पकाने वाली हैं ऋतवः, पक्तारः मतलब पकाने वाली, रसोईया, चावल को पकाने वाली हैं ऋतु, ऋतुएं। कौन कौन सी ऋतुएं? जैसे विभिन्न ऋतुएं होती हैं, मुख्य रूप से हम तीन ऋतुओं को जानते हैं, कौन कौन सी ऋतु? वर्षा ऋतु, शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु। लेकिन ऋतुएँ जो है, इसके अंदर हम थोड़ा सा घुसें तो वहाँ पाएँगे ऋतुएँ जो है छह होती हैं और वे ऋतुएँ होती हैं ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु, शिशिर ऋतु और वसंत ऋतु। तो ये जो छह ऋतुएँ होती हैं, ये क्या है? ये पकाने वाली होती हैं किसको? उस ओजन, ओदन को, उस चावल को या फ़सल को पकाने वाली होती हैं। समिंधते आर्तवाह और समिंध, समिंधते, समिधा कहते हैं। तो समिधा है, क्या है? समिधा मतलब ईंधन है, ऋतु से संबंधित दिन और रात। समिंधते आर्तवाह तो ऋतु से संबंधित हैं, चावल को पकाने वाली हैं, चावल को पकाने वाली हैं, रसोईया वे हैं वसंत आदि छह ऋतुएँ, और ईंधन है ऋतु से संबंधित दिन और रात। समिंधते, समिधा कहते हैं ईंधन को। ईंधन क्या है? आर्तवाह, दिन और रात जो है ये ईंधन के रूप में कार्य करते हैं, और ये जो छह ऋतुएँ हैं ये रसोइयाँ हैं। तो इस तरह से पूरी प्रकृति में फ़सल जो है वो पकता है, चावल जो है पकता है। जो चावल कहा जा रहा है ये पूरे फ़सल के लिए प्रयुक्त हुआ है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सूक्त है तस्योदनस्य बृहस्पति शिरो ब्रह्म मुखम। तस्य ओदनस्य इति तस्योदनस्य, यहाँ पर वृद्धि स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। तो तस्य ओदनस्य शिरः बृहस्पति मुखम ब्रह्म। शिरो ब्रह्म, तो शिरः धन ब्रह्म इति शिरो ब्रह्म, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो तस्य ओदनस्य शिरः बृहस्पति मुखम ब्रह्म, ये अन्वय रूप हुआ। आइए इसका अर्थ देखते हैं। तो तस्य ओदनस्य, उस ओदन यानी अर्थात भात का, ओदन मतलब होता है भात, तो तस्य उसका, ओदनस्य ओदन का अर्थात भात का, शिरः, शिरः मतलब होता है सिर या मस्तिष्क या मस्तक, बृहस्पति, तस्य ओदनस्य शिरः बृहस्पति है, उस भात का मस्तक है बृहस्पति, मुखम ब्रह्म और मुख है ब्रह्म। तो वो जो भात जो पक रहा है, जिसको छह ऋतुएँ पका रही हैं और आर्तव अर्थात दिन और रात जो है समिधा के ईंधन के रूप में कार्य कर रहे हैं, उस ओदन का सिर है बृहस्पति और मुख है ब्रह्म। ब्रह्म।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सूक्त है द्यावा पृथ्वी श्रोत्रे, द्यावा पृथ्वी श्रोत्रे सूर्या चंद्रमसा वक्षिणी। श्रोत्रे, श्रोत्रे द्यावा पृथ्वी अक्षिणी चंद्रा सूर्या चंद्रमसौ प्राणापानाः सप्तऋषयः। उस ओदन के दोनों कान हैं। द्यावा अक्षिणी, श्रोत्रे, श्रोत्र कहते हैं कर्ण को, कान को, तो श्रोत्रे यहाँ पर द्विवचन का रूप है। तो उस ओदन के, उस भात के दो कान हैं। श्रोत्रे दो कान हैं, द्यावा पृथ्वी अर्थात द्यावा द्यावा अर्थात आकाश और पृथ्वी, आकाश और पृथ्वी जो है उस भात के दो कान है। अक्षिणी सूर्या चंद्रमसौ, और सूर्य और चंद्रमा ये दोनों जो है क्या है, ये आंखें हैं। प्राण व प्राणापानाः सप्तऋषयः, और प्राण व अपान वायु ये सात ऋषि हैं। तो श्रोत्रे द्यावा पृथ्वी, उस भात के दो कान हैं, कौन कौन से? पृथ्वी और आकाश। दो आंखें हैं, कौन कौन से? सूर्या चंद्रमसौ। प्राणापाना पानाः सप्त ऋषयः, और प्राण और अपान वायु ये सात ऋषि हैं। चलिए अगला सूक्त है ओदनेन यज्ञवचः सर्वे लोकाः समाप्याः। इसको अन्वय करते हैं तो यज्ञवचः ओदनेन सर्वे लोकाः समाप्याः। समाप्याः यह जो शब्द बना है, सम उपसर्ग है, आप धातु है, ल्यप प्रत्यय है और बहुवचन का यह रूप है। तो इस तरह से बनता है समाप्याः, और इसका तात्पर्य होता है प्राप्त करते हैं। आपका मतलब होता है प्राप्त करना, तो सम आप ल्यप बहुवचन का रूप, इसका तात्पर्य हुआ प्राप्त करते हैं। तो यज्ञवचः ओदनेन, यज्ञ करने वाले, यज्ञवचः मतलब यज्ञ करने वाले, ओदनेन, ओदन मतलब होता है भात से, ओदन के माध्यम से, भात के माध्यम से, सर्वे लोकाः समस्त लोक, समाप्याह प्राप्त करते हैं, अर्थात यज्ञ करने वाले ओदन के माध्यम से समस्त लोक इसे प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से यह जो पाठ है ओदनम सूक्तम, जिसके अंतर्गत अभी हमने विभिन्न सूक्तों का अर्थ, भावार्थ अभी समझा। और आइए अब इस पाठ में जो शब्दार्थ हैं उन शब्दार्थ को देखते हैं, उनका अध्ययन करते हैं। तो इस पाठ में दिए गए शब्दार्थ हैं चक्षु, चक्षु का तात्पर्य होता है दृष्टि। मूसलम, मूसलम का तात्पर्य होता है मूसल। कामः, कामः का तात्पर्य होता है इच्छा या अभिलाषा। उलूखम, उलूखम का अर्थ होता है ओखली। दीति, दीति कहा जाता है असुरों की माता। असुरपम कहा जाता है सूप को। अदिति, अदिति कहा जाता है देवों की माता को। सूर्पग्राही, सूप को पकड़ने वाली, सूप मतलब सूपा को पकड़ने वाली। अपानविक, इसका तात्पर्य होता है भूसे को अलग करने वाला। तंडुलाह, तंडुलाह का तात्पर्य होता है चावल। मसकाह, मसकाह मतलब होता है मच्छर। तुसाह, तुसाह का अर्थ होता है भूसा। कुंभी, कुंभी का अर्थ होता है थाली या बर्तन, पात्र या घड़ा। राध्यमानस्य, इसका तात्पर्य होता है पकने वाला का। राध्यमान मतलब पकने वाला, और राध्यमानस्य मतलब पकने वाला का। द्यौ, द्यौ का मतलब होता है द्युलोक। अपिधानम, अपिधानम का तात्पर्य होता है ढक्कन। जैसे हम जब भोजन बनाते हैं तब पात्र को ढक कर रखते हैं, तो ढक्कन जो होता है उसे ही कहा जाता है अपिधानम। ऋतम, ऋतम का तात्पर्य होता है जल, पृथ्वी का समस्त जल। अवनेजनम, इसका तात्पर्य होता है प्रक्षालन के लिए या धोने के लिए। कुल्या, कुल्या का तात्पर्य होता है छोटा तालाब या नहर। उपसेचनम, उपसेचनम का तात्पर्य होता है धोवन धोने के बाद निकलने वाला जल। ऋतवः, ऋतवः का तात्पर्य होता है वसंत आदि छह ऋतुएं। छह ऋतुएं कौन कौन सी? ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु, शिशिर ऋतु, वसंत ऋतु, ये छह ऋतुएं, इन्हीं को कहा गया है ऋतवः। पकतारः, इसका तात्पर्य होता है पकाने वाले या रसोइये।
आर्तवाह ऋतु संबंधी दिन और रात। समिंधते समिंधते का तात्पर्य होता है जलाते हैं। ओदनस्य भात का, ओदन मतलब होता है भात, और ओदन में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हो गया, इसलिए इसका अर्थ क्या हो गया? ओदनस्य भात का। बृहस्पति है ऋग्वैदिक देवता। आ, जैसे हम वेदों की बात करते हैं, भारतीय संस्कृति में विभिन्न चीज़ें जो हैं, चाहे हम धरती की बात करें या आकाश की बात करें, जल की बात करें, पर्वत की बात करें, इन तो विभिन्न चीज़ों को देवता मानने की एक परंपरा रही है। तो वैसे ही बृहस्पति जो है वो ऋग्वैदिक काल के देवता माने गए हैं, उनके विषय में यहाँ कहा गया है। तो सिरह, सिरह का मतलब होता है सिर या मस्तक या मस्तिष्क। द्यावा पृथ्वी, द्यावा मतलब होता है आकाश और पृथ्वी का मतलब होता है भूमि। श्रोत्रे, श्रोत्र कहा जाता है कान को, और श्रोत्रे यह द्विवचन में प्रयुक्त हुआ है। श्रोत्रम, श्रोत्रे, श्रोत्राणि, तो श्रोत्रे जैसे वनम वने वनानी होता है, तो श्रोत्रे इसका मतलब होता है, श्रोत्र मतलब कान, श्रोत्रे मतलब दोनों कान। अक्षिणी, अक्षिणी कहते हैं आंख को। अक्षिणी यह नपुंसकलिंग का शब्द है। अक्षिणी का तात्पर्य होता है दोनों आंखें। प्राणापानाह, इसका तात्पर्य होता है प्राण कहते हैं श्वास को और अपान कहते हैं निश्वास को, अर्थात सांस लेना ये श्वास कहलाता है और सांस छोड़ना ये कहलाता है निश्वास। यज्ञवचः यज्ञ करने वाले। समाप्याह सम उपसर्ग आप धातु ल्यप प्रत्यय बहुवचन का रूप, इसका तात्पर्य होता है प्राप्त करते हैं।